वेलकम टू माई यूटूब चैनल टेक वी सेलेस दोस्तो आप सभी को हमारी यूटूब चैनल में स्वागत है दोस्तो आप देख रहे हैं टेक वी सेलेस दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को पताने वाला हूँ whatsapp जो band होता है उसको unband किस प्रकार से किया जाता है दोस्तों साथ ही साथ आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो हमारे चैनल को subscribe, connect साथ साथ, bell गंटी को दबा के all notification वाले पटन को on कर ले ताकि जब भी हम भविस्य में वीडियो डाले सबसे पहले आप तक चला जाएं तो यह वीडियो को start करते हैं सबसे पहले अपने play store को open करना है play store को open करेंगे और search bar में डालेंगे whatsapp whatsapp डालेंगे यहाँ पर whatsapp जैसे ही whatsapp आता है उस पर देखिए whatsapp messenger दिखा रहा है और नीचे एक दिखा रहा है इस पर आप click करेंगे जैसे आप इस पर एक बार click करेंगे यहाँ पर देखिए app support दिखा रहा है दोस्तो इस पर एक बार आपको click करना है जैसे आप click करेंगे दोस्तो यहाँ से website पर चले जाएंगे website वाले icon को click कर देंगे दोस्तो जैसे ही आप website वाले icon को click करेंगे दोस्तो WhatsApp का interface कुछ इस तरह से दिखाई देता है Unbanded का तो चलिए यहाँ पर three line दिखाई देंगे left side corner के उपर में तो चलिए इसको एक बार click कर लेते हैं इसको एक बार click करने के बाद दोस्तो आपको जाना है help center में help center में जाने बाद यहाँ पर click करेंगे help center में जैसे ही जाएंगे दोस्तो कुछ और file यहाँ पर आएंगे दोस्तो कुछ इस तरह से interface आएगा इसको आपको क्या करना है नीचे जाना है नीचे नीचे जाना है अब आपको क्या करना है दोस्तो दोस्तो नीचे की तरफ में स्क्रोल करना है अब यहाँ पर देखना है यहाँ पर दिखाई देगा आपको इस पर एक बार आपको क्लिक करना है दोस्तो इस पर जब एक बार आप क्लिक करेंगे तो दोस्तो यहाँ पर दो आशन दिखाई देगे दोस्तो WhatsApp India करके From Information on How to Connect the Givens Officer And WhatsApp In India You can read this article इस पर एक बार आपको क्लिक करना है दोस्तो यहाँ पर नीचे Second वाले option पर क्लिक करना है Contact US यहाँ पर आपको क्या करना है एक बार क्लिक करने के बार दोस्तो कुछ इस तरो का इंटरफेस दिखाई देता है WhatsApp Unbanded का तो दोस्तो जो नमबर आपका WhatsApp में Unbanded है उसको क्या करना है आपको यहाँ पर अपना नमबर डालना होता है और यहाँ पर दोस्तो डाल लेना होता है देखें यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए एक नमबर डाल लेता हूँ देखें दोस्तो और यहाँ पर डाल लेना होता है एक अपना email यहाँ पर डालना होता है एक email दोस्तो यहाँ पे हमने एक email भी डाल लिया अब इस email को दुबारा इसमें confirm email पर click करना होता है अब इसमें एक बार और email वही डाल लेते हैं जो पहले वाले में डाले हैं अब डालेंगे यहाँ पे add bracket gmail .com अब यहाँ पे हमने डाल लिया आप दोस्तों यहाँ पे android वाला पर click कर लेना है जैसे आप यहाँ पे डालेंगे दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ से दोस्तों क्या करना होता है यहाँ से इसको back कर देंगे और यहाँ पे जाएगे यहाँ पे कुछ रीजन से डालने होते हैं दोस्तों चलिए मैं एक रीजन डाल लेता हूँ कुछ इस तरह से रीजन आपको डालना होता है दोस्तों कुछ इस परकार से लिखना होता है यहाँ पे next step पर क्लिक करेंगे next step पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा दोस्तों आपको यहाँ पे दिखा रहा है कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा दोस्तों और यहाँ पे आप नीचे की तरफ में आएंगे तो यहाँ पर एक send question का option दिखाई दे रहा होगा दोस्तो simply आपको इसी send question वाले option को send कर देना है दोस्तो इसको send करने पर दोस्तो आपके email पर 24 गंटे में email आएगा उसको check करके आप अपने whatsapp जो band हुआ था उसको run कर सकते हैं दोस्तो तो यही था हमारा वीडियो दोस्तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आये तो हमारे वीडियो को लाइक करे और चैनल को subscribe करनेक साथ साथ बेल गंटी को दबा दे Thanks for watching my video झाल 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 झाल